नमस्कार दोस्तों आज हम बात करते हैं कैलास परवत एक अंसुल्जा रहस्य है कैलास परवत के इन रहस्यों से नासा भी हो चुका है है हैरान कैलास परवत की रहस्य है कैलास परवत यह है तियासिक परवत को आज हम सनातिनी भारतिय लोग सिवका निवास थान मानते हैं सास्तरों में भी यही लिखा है कि कैलास सिव का वास है किन्तों है नासा जैसी वैग्यानिक संस्था के लिए कैलास एक रहसे में जगह है नासा के साथ साथ कई रूसी वैग्यानिकों ने कैलास परवत पर अपनी रिपोर्ट पेस की है उन् सबी का मानना है कि कैलास वाकई कैई अलवखिक सक्टियां मतलब भग्वान की सक्तियों का केंडर है विग्यान यह दावा तो नहीं करता कि यहां सिफ़ देखे गए हैं परंतु यह सबी मानते हैं कि यहां पर कोई ना कोई पوتर सक्टियां जरूर काम कर रही है तो आईए आज हम इनके बारे में आपको बताते हैं और यहां से जोड़े रहसे बताते हैं तो रहसे नमबर एक रूस के वेग्यानेकों का ऐसा मानना है कि कैलास परवत आकास और धर्ती के साथ इस तरह से केंदर में है जहां पर चारों दिसाएं मिल रही है वहीं रूसी वेग्यानेकों का दावा है कि यह स्थान एकसिज मुंडी है मतलब केंदर है सारे एकसिजों का इसी स्थान पर वेग्यानेकों से आसानी से संपर कर सकता है दर्ती पर यह स्थान सबसे अधिक सक्तिसाली स्थान है इसी के साथ रहसे नमबर दो दावा किया जाता है कि आज तक यहां कोई भी व्यक्ति कैलास के परवत सिखर पर नहीं पहुँच पाया वहीं ग्यारवी सतावदी में तिब्बत के योगी मिलारेपी के यहां जाने का दावा किया जाता रहा है किन्तु यह योगी के पास इस बात का कोई सबूत नहीं थे यहावे फिर खुद कोई सबूत पे इस नहीं करना चाहते थे इसलिए यह भी एक रहस्य है इन्होंने हैं कदम रखा यहावे कुछ बताना ही नहीं चाहते थे रहस्य नमर तीन केलास परवत पर दो जीले हैं यहाँ दोनों जीले ही रहस्य बनी हुई है आज तक इनका भी रहस्य कोई नहीं जान पाया एक जील तो है साब पानी के रुसमें है पवित्र जहल और इसका जो आकार है वो बिलकुल सूर्य के समान बताया गया है वहीं जो दूसरी जील है उसका पानी बहुती पवित्र है गंदा है और इसका जो अकार है वो चंदरमा के समान है ऐसा कैसे हुआ यह कोई नहीं जानता यह भी एक रहस्य बना हुआ है रहसे नम्मर चार यहां के अध्यात्मिक और सास्त्रों के अनुसार रहसे की बात करें तो कैलास परवत पे कोई भी व्यक्ति सरीर के साथ उस्तम से घर पर नहीं पहुंच सकता ऐसा बताया गया है कि यहां पर देवताओं का आज भी निवास है पवित्र संतों की आत्मा को यहीं निवास करने का दिकार दिया गया है रहसे नम्मर पाँच कैलास परवत का एक रहसे यह भी बताया जाता है कि जब कैलास परवत पर बरप पे गलती है तो यहां से डमरू जैसी आवाज आती है असे कई लोगों ने सुना है लेकिन इस रहिस्ञे के वारे माज तक कोई नहीं जान पाया ना इस کا हल निकल पाया रहिस्यार नमबर सिक्स कई बार कैयलास परवत पर सात तरह के प्रकास आसमान में देखे गई हैं अलग-अलग रंग देखे गई हैं वहां के आस्मान में इस पर नासा का ऐसा मानना है कि चुम्ब की अबल और आस्मान से मिलकर कई बार इस तरह की चीजों का निर्मान होता है कैलास परवत दुनिया के चार मुख है रहसे नमबर साथ कैलास परवत दुनिया के चार मुख है धरम का केंद्र माना गया है यहां कई सादू और संत अपने देवों से आत्मा के द्वारा बात करते हैं असल में यह आद्ध्यत्मिक संपर्क होता है रहसे नमबर आठ कैलास परवत का सबसे बड़ा रहसे खुद विज्ञान ने साबित किया है यहां पर प्रकास और द्वानी के बीच इस तरह का सगाम मतलब ऐसा मिक्स होता है कि यहां से ओम की द्वानी आती है तो मैं आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे कि कैलास परवत क्यों आज भी इतना धार्मिक और विज्ञानिक महत्व रखे हुए है हर साल यहां दुनिया बर से कई लोग अनुबव लेने आते हैं और सनातन धर्म के लिए कैलास सबसे बड़ा आदिक आलईन धार्मिक स्थल भी है और कई लोगों ने कैलास परवत पर चड़ने की कोशिस भी किया है सफल नहीं हो पाई इसी के साथ हम आपसे बड़ा लेते हैं